चलो बाबू बता दो इसका मान क्या आएगा। हम्म, पहला ऑप्शन है फोर आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा या फाइव आएगा। फोर थ्री टू फाइव में से क्या आएगा? ओके इसको साइड कर दो भाई, चल हट जाए इधर साइड में। बहुत अच्छे, वेरी गुड मुकेश पांडे, बहुत अच्छे। साधना, छोटू, राज गुप्ता, लवली सिंह, प्रियंका, माधुरी, सुजीत, डीके राजा, दुर्गेश, अभी, भोला सरोज। साथी हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाएगा, मिलकर कदम बढ़ाना, साथी हाथ बढ़ाना। चलो भाई सभी हाथ बढ़ाओ और क्लास को शेयर कर दो, फटाफट शेयर कर दो खूब दबा के। चलो इसका आंसर आएगा तीन, तीन आएगा। देखो कैसे, इसका बेस इक्वल है बाबू, मैंने आपको रूल बताया था, जब आधार समान हो घातें जुड़ जाती हैं, बोला था ना, बताया था एक घातांक का पहला नियम। तो भाई साहब बाबू हो ये हो जाएगा ऐसा, पचहत्तर पैसा में पच्चीस पैसा जोड़ते हैं तो एक बन जाता है, है ना। यानी आप कह सकते हो तीन का घात एक, और एक किसी की भी घात हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आजकल जेब में एक रुपया तो नमक भी नहीं मिलेगा दुकान पे, कोई वैल्यू नहीं रह गई इसकी, ठेंगा हो गया आप। पहले एक रुपए में, पहले एक रुपए में अनाज मिलता था, इसलिए गेहूं की बालियां बनी होती थी। आजकल एक रुपए के सिक्के पे ठेंगा बना होता है। चलो इसका आंसर आया तीन, ठीक है, पक्का? अरे बोलो ना। अगला आ, अगला क्वेश्चन तो मैं करवाऊं, लेकिन घातांक का कुछ दो नियम बचा है, उसको करवा दूं तब फिर क्वेश्चन करवाऊं। दिख तो रहा है अच्छे से ना? ठीक है, तो पहले घातांक का एक नियम और देख लीजिए, एक्स्ट्रा रूल घातांक में, ठीक है। वो क्या है साथी मेरे, कि अगर कहीं ए का पावर यम है बराबर बी है इस तरह से, तो अगर इनको पलटना पड़े हमें ना, तो हम b बराबर इसे a का power minus one upon m कर सकते हैं, ठीक है, समझ रहे हो। ये घातांक का एक और नियम है, यानी अगर कहीं a का पावर यम है बराबर b है तो इसे हम b बराबर a का power one upon minus m कर सकते हैं।
शिवम विश्वकर्मा समझ में आ रहा है? ये बात समझ में आई? ये घातांक का ही नियम है, याद रखना। इसका एग्जाम्पल देख लो बेटा, जैसे देख लो बाबू, देख लो, देख लो, देख लो, तुम देख लो। जैसे यक्स की घात सात बराबर नौ है तो यक्स का मान बताओ, बोलो यक्स का मान क्या आएगा, बोलो शुभम। ठीक है भैया, देखो यहां से यक्स का मान क्या आएगा भाई साहब, हमें ये मान निकालना है ना। जैसे यहाँ पे देखो बी बराबर ये आ रहा था ना, तो भाई सीधी सी बातें कर लोगे ना, उधर जाएगा नौ की पावर पलट जाएगी ना, करके बताना है। देखो एक बार मैं थोड़ा डिटेल में समझा देता हूं। अगर यक्स ए की पावर एम है बराबर बी है ना, तो अगर हम ए का मान निकालें, सॉरी यहाँ पे थोड़ा मुझे लगता है मिस्टेक हो रहा है यार, ये ये उल्टा काहे को हो रहा है, ये ऐसे ही, ये केवल घात उधर जा रही बस, केवल पावर उधर जा रही, ये इतना है, ठीक है, ये पावर सिर्फ उधर जा रही बस, बाकी वही रहेगा, ठीक है, समझ गए। तो यहां से यक्स का मान निकालोगे तो यक्स बराबर नौ का घात माइनस एक बटा सात, ये करेक्ट आंसर है। नाइन का power minus one upon seven. Nidhi Kumari समझ में आ रहा है? लिख लीजिए जल्दी से। ये आपका घातांक का एक एक्स्ट्रा रूल था, इस पर आधारित एक अगर मैं और क्वेश्चन दे दूं तो आप लोग कर लेना। अगर b का क्यूब बराबर दो है तो b का मान बताओ, b का मान बताओ। ये इसी रूल पर आधारित है, जल्दी करें फटाफट फास्ट। देखो भाई सीधी सी बात है, बहुत ही सीधा सा फंडा है अपना, अगर ईमानदारी से देखोगे समझ में आने की पूरी गारंटी है, पूरी गारंटी है सौ परसेंट वाली। ये वैसे का वैसे रहेगा, ये भी वैसे रहेगा, बस ये घात इधर जाके उलट पलट जाएगी। जैसे होता नहीं लड़की की शादी होती है, मायके से ससुराल जाती है तो छी छी ओ my God, मैं गोबर नहीं छूती। देखे हो कि नहीं, कहीं सुने हो? चलो वो सब बात फिलहाल रहने दो अभी, नहीं तो कहोगे कुछ गड़बड़ हो रहा है। तो यहाँ पे देखो b बराबर क्या हो जाएगा, दो का घात माइनस एक बटा तीन। ये सिर्फ घात उधर जाके माइनस में हो जाएगी उसके खोपड़ी पे बस। तो ये था आपका एक एक्स्ट्रा रूल। इसमें एक और भी है, एक और भी रूल देख लो यहाँ पे। एक्स्ट्रा रूल में मान लो ए हो गया, इसको बी मान लो, अगर ए का पावर माइनस का यम है, इसको उधर साइड ले जाएंगे तो ये इतना हो जाता है, समझ रहे हो? ये भी घातांक का एक नियम है, ये भी घातांक का एक नियम है, ठीक है भैया। इसको एक और भी एग्जांपल पे चाहे तो समझ लो, या वन अपान ए का पावर माइनस का पी इक्वल ए का पावर पी, ठीक है। ये घातांक का नियम है, समझ गए? इस पे एग्जांपल देख लो, जैसे दो का घात माइनस का तीन, तो ये इधर जाएगा तो ये इतना हो सकता है, ठीक है। यानी फाइनल में भाई साहब इसको हम एक बटा आठ लिख सकते हैं, डोंट वरी। नीचे दिख नहीं रहा है मुझे लग रहा है कुछ लोगों को, नहीं लौक रहा है, चलो कोनो बात नहीं ना, आप दिखा रहा है ना राजू चौधरी। हाँ मैं सांस ले लेके बोलूंगा, अब रुक रुक के। कोई दिक्कत किसी को परेशानी हैरानी? चलो आगे बढ़े, डोंट वरी, ये आपका हो गया। अब हम कुछ क्वेश्चन करेंगे ताबड़तोड़ ताबड़तोड़ फटफट फटफट, मतलब बहुत स्पीड में चलेंगे। चलो, कुछ लोग को नहीं समझ में आया होगा ये का का बोल गया। घातांक के रूल मैंने आपको सिखा दिए। कमेंट के चक्कर में सब चौपट हो जाता है यार, कमेंट बंद करो भाई, कमेंट नहीं देखना, चलो हटाओ। मैंने पहला क्वेश्चन आपको दिया, आपने कर लिया। कहते हैं ना थोड़ा पहले मीठा खिलाना चाहिए अगर खतरनाक दवाई खिलानी है। आपने देखा होगा अगर कोई बचवा है छोटा सा, दवाई नहीं खा रहा है, रो रहा है, बड़ा चिल्ला रहा है, तो पहले उसको कोई मीठा चीज खिलाया जाता है छोटा सा। उसके बाद जब वो चिटपुटाने लगता है थोड़ा थोड़ा ना, उसी में खिला दिया जाता है काम वाली दवाई भी, क्योंकि बच्चे जल्दी से दवाई नहीं खाते हैं। पहले आप लोगों को भी नकुना उकुना पकड़ के दबा के पिलाया जाता रहा होगा, मम्मी से पूछना। हाँ चलो भाई चलो फटाफट, ये टू फाइव है, सात सौ उनतीस।
ये भी टू फाइव है। अब मुझे आप सभी फटाफट इसका आंसर बताओ कितना आएगा। आ, इसमें पहला ऑप्शन है कि 81 आएगा, 9 आएगा, सात सौ उनतीस आएगा, जीरो आएगा। कितना आएगा एक बार में बता दो ईमानदारी से, मैं बता रहा हूं, कोई बात नहीं, ट्राई कर लो एक बार। अर्पित यादव, विनय प्रजापति, ठीक है, शिल्पा केसरवानी, वेरी गुड। इसका आंसर नाइन आएगा। सेशन लाइक करो भाई, जिम्मेदारी है आपकी, लाइक जरूर करो फटाफट। चलो देखिए नाइन है। हम कोशिश ये करेंगे घातों को कम से कम बड़ा करें, जितना हो सके उनको तोड़ मरोड़ के रखें। देखो तो इसे हम हल करेंगे भैया, तो नाइन का पावर zero point two five into, ये बताओ मुझे कि सेवन टू नाइन को क्या हम नाइन के पावर में लिख सकते हैं? बोलो, लिख सकते हैं ना? तो इसे हम लिख सकते हैं नाइन का पावर क्यूब, नौ नौ इक्यासी नौ सात सौ उनतीस। We can write this are not. देखो मेरी इंग्लिश बड़ी खतरनाक है ना, ये अमेरिका वाली है ना इंडिया वाली है, मालूम नहीं मुझे कहाँ वाली लैंग्वेज है, छोड़ो। तो ये नाइन का पावर हम इसको तीन लिख सकते हैं और बहरे से इनको ऐसे लगा दो। ए भाई साहब थोड़ा समझने की कोशिश करना, ये हो जाएगा फाइनल में नाइन का पावर, इसका मल्टीपल करोगे तो पच्चीस दिया हो जाएगा पचहत्तर, दो अंक पर दशमलव। ये जिसको नहीं समझ में आया वो नो लिख के कमेंट करें, एन ओ नो बोलो जिसको ना आया। मैं बताता हूं, देखो देखो भैया घातांक का एक रूल बताया था बाबू, अगर ए का पावर यम, इसके खोपड़ी पे एन और इसके खोपड़ी के खोपड़ी पे अगर पी है, ये नियम बताया था ना कल, बताया था कहो, इसमें बताया था कि ये हो जाएगा m into N into P, बताया था। उसी रूल के अकॉर्डिंग ये हो गया। तो नौ का घात गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं, 0.25 में 0.75 जोड़ोगे वन जीरो मतलब नाइन। विवेक जी उम्मीद है कि आप समझ गए। बेटा हर्षित काहे को डंडा कर रहे हो बाबू, जाओ खा पी के सो जाओ, जाओ जल्दी लिखो, फट से लिखो, आगे बढ़े। जो भी घातांक का रूल नहीं पढ़ा उसको ये पल्ले ना ही पड़ेगा।
क्वेश्चन होने के बाद मैं सामने से हटता हूं, तब तक आप फटाक से लिख लिया करो, एकदम जटाक दे तुरंत फाट पड़ा करो एकदम। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, थोड़ा अलग तरीके करें, इसी टाइप का बोलो, क्या कह रहे हो? हम्म आ, इसी टाइप का कर लो, दशमलव में ही एक और कर लो। Sixty four power zero point one six into sixty four power zero point zero four two का पावर जीरो पॉइंट एट फोर, इसका मान क्या आएगा? One three four five. Anyone जवाब दो फटाफट, क्या आएगा? हर्षित बेटा नाइन्थ का शाम छह बजे चलता है PVR study three point zero channel पर। PVR study channel नंबर तीन पर ही कक्षा दस और नौ दोनों क्लास चलती है, शाम छह बजे से नौ और शाम सात बजे से कक्षा दस। उम्मीद है समझ गए होंगे, तो आप चुपचाप सीख लो मैथ। इसका करेक्ट आंसर है भाइयों और बहनों फोर। बोलो किसका किसका फोर था? देखो कैसे समझो। देखो भैया हम सिक्सटी फोर को लिख सकते हैं बाबू दो का घात छह। बोलो ये जानते हो कि नहीं? काहे को लिख सकते हैं? काहे को हम इसलिए लिख सकते हैं क्योंकि चार को हम दो का घात दो लिख सकते हैं। अब तुम इतना तो जानबे करते हो, इतना भी नहीं जानते हो तो जाओ गंगा नहा के हरिद्वार में साधु संत बन जाओ, पढ़ाई लिखाई ना करो। नहीं ऐसी बात नहीं है, साधु संतों को भी हम मास्टर बना देते हैं। आप PVR स्टडी ऐप में जाके जीरो लेवल ज्वाइन करिए, ये भी सिखाएंगे हम, ये भी सिखाएंगे कि इसको लिखते काहे को, इसके खोपड़ी पे बगल में काहे लिखते हैं। देखो चलो आगो, तो इसको हम लिखेंगे दो का घात छह और इसको लिखेंगे ऐसे, ठीक है। उसी तरह से हम इसको भी दो का घात छह और इसको भी लिखते हैं दो का घात जीरो पॉइंट एट फोर। ओके पक्का? चलो सोलह छक्का छियानवे, बोलो सही है। छह चौक चौबीस, भाई साहब इनको जोड़ लेंगे बाबू। आ, इनको जब तुम जोड़ोगे तो क्या होगा जानते हो? खतरनाक लग रहा है मुझे ये सब। हम्म? कितना जाएगा भाई यार ये? ये जोड़ो 120। ये कुछ मुझे घाते कोई से गड़बड़ लग रही है कहा। छह चौक चौबीस, ये चौरासी, ठीक है, 120 हो रहा है ना। आ, ये सौ एक सौ बीस, ठीक है। ये यहाँ पर एट जीरो एट्टी था, ठीक है। ये नहीं तो मामला उलझ जाएगा। क्वेश्चन जो है शायद इन्होंने सही टाइप नहीं किया है, क्वेश्चन इन्होंने सही टाइप नहीं किया था, ठीक है। आ, अब सही है, ओके। तो अब सबको जोड़ लोगे घाते तो कितना हो जाएंगी भाई? जोड़ लो इनको, गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं जब बेस इक्वल हो। जीरो पॉइंट एट जीरो, दो का घात दो बराबर चार, कितना आएगा? फोर ना। किसी को कोई डाउट? एनी डाउट किसी को? नहीं, सब पक्का क्लियर है। चलो फिर ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए चार छंग चौबीस, दो अंक पर दशमलव लग गया, ये वैसे का वैसे लिख दिया, कुछ नहीं किया इसमें। ये दोनों हमने जोड़ लिया। आ, देखो मैं जोड़ के ऊपर नीचे भी दिखा देता हूँ, इधर साइड में आ जाओ। छह चार दस हासिल एक, नौ दो ग्यारह एक बारह, बारह आठ बीस, हासिल दो, दो आया ना। वर्षा समझ में आया? पंकज, राजू चौधरी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट आपके सामने आ रहा दौड़ के, चलो रेडी, बहुत ईमानदारी से देखना। ये क्वेश्चन जो भी यूपी टेट या सुपर टेट देने वाला है ना, एकदम संजीवनी है उसके लिए, क्योंकि परीक्षा में इन सब में से एक नंबर जरूर मिलेगा, पक्का मिलेगा, हंड्रेड परसेंट। अब कैसे क्वेश्चन आ जाए इसमें से, लेकिन टाइप यही सब रहेंगे, मैं सारे टाइप पढ़ा दूंगा, अभी तो बहुत सारी क्लासें होंगी। फाइव का power zero point two five into twenty five का पावर जीरो पॉइंट थ्री फाइव, मुझे इसका जवाब दे दो तो जाने, इसी में से कोई एक ऑप्शन सही है। नहीं, डबल डिजिट में कर लो, इसी में से एक ऑप्शन सही है, बताओ फोर नंबर का जवाब।
शालिनी उपाध्याय जवाब दीजिए। देखिए आपको क्वेश्चन करने का इतना वक्त मिलता है बीच में। ये फाइव ऐसे रहने दो, ट्वेंटी फाइव को ऐसा लिख सकते हैं, क्यों ऐसा तो नहीं लिख सकते हैं, नहीं ऐसा तो नहीं कर सकते हैं, कौन कहा ऐसा कर सकते हैं। ये एक सौ पच्चीस था क्या? एक मिनट, यहाँ पे वन भी लिख लेना भाई, वन ट्वेंटी फाइव था ये। क्वेश्चन थोड़ा करेक्ट कर लो, टाइपिंग वालों ने काफी मिस्टेक किया है, ऐसा क्वेश्चन बना दिया क्वेश्चन हल ही नहीं होगा। टाइपिंग वालों ने ऐसा मिस्टेक किया ना कि क्वेश्चन हल ही नहीं होगा। मुझे पीडीएफ ऐसा बना के दिया इन्होंने कि क्या कहूँ, छोड़ो चलो ठीक है। वन ट्वेंटी फाइव को हम लिख सकते हैं फाइव का पावर फाइव, ठीक है, क्लियर। ये पच्चीस का तो हम ऐसा लिख सकते थे ना, पाँच के घात दो, पचम पच्चीस, तो ये हो जाएगा भैया इतना और जीरो पॉइंट तीन पाँच। बोलो बात पक्की? अब समझो यहाँ पर ये फाइव का power zero point two five into ये घातांक का नियम पढ़े हो ना भैया, ए का पावर यम की पावर यन, इसके खोपड़ी पे अगर पी लगा हो तो सारी घातों का आपस में गुणा कर लेते हैं, पढ़े हो ना, तो वैसे इन दोनों का गुणा हो जाएगा। तो पचम पच्चीस हाफिल दो, पांच तिया पंद्रह, दो सत्रह, दो अंक पर दशमलव हो जाएगा। बात पक्की? अब यहाँ पे देखो बेस इक्वल है, ये पावर एड हो जाएंगी, जुड़ जाएंगी, तो ये जुड़ेगा तो टू पॉइंट जीरो आएगा, मतलब स्क्वायर मतलब पच्चीस। बोलो समझ में आया? यस बोल दीजिए एक बार, काहे को शर्मा रहे हैं? हम्म, काहे को, काहे को तोड़ रहे हैं भाई? चलो बताओ, सबको समझ में आया? यस। सेशन को लाइक नहीं कर रहे हैं बहुत से लोग। अन्नू जी आप बेबी बाबू मत करिए, यहाँ पे पढ़ने दीजिए लोगों को, वैसे भी लोग नहीं पढ़ना चाहते हैं। तो सोना बाबू करेंगी तो फिर बची कुची आत्मा भी उनकी भाग जाएगी यहाँ से। हम्म, नेक्स्ट क्वेश्चन, कमर कस लीजिए फटाफट।
आ, अगला क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन, अब थोड़ा टाइप चेंज करिए। अभी आपने हमें लगता है एक ही टाइप का देखा ना, दशमलव में पांच टाइप का करवाएंगे इसमें अभी हम, ठीक है। आ, अभी आपने सिर्फ डेसिमल वाला देखा है, बोलो सही बोल रहा हूं ना, सिर्फ डेसिमल देखा है। अब टाइप सेकंड डालो इसमें, उसमें टाइप फर्स्ट डाल लीजिए। टाइप फर्स्ट में और करवा दें क्या? आ, टाइप फर्स्ट में और क्वेश्चन करवा सकते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा हो जाएगा, फिर आप लोग मजा नहीं पाओगे, वो कहोगे ये सब तो फीका हो रहा है। सुनो, अब टाइप सेकंड डालो। टाइप सेकंड टाइप के क्वेश्चन ऐसे पूछे जाएंगे परीक्षा में, sixty four into five upon six into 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 छोड़ो, केवल इसी का मान बता दो बस, कितना आएगा? सोलह अठारह बत्तीस चौसठ, कितना आएगा? बोला हो, काहे को शर्मा रहा हो? हाँ हम्म बोलिए फटाफट, टेंशन मत लीजिए। आइए मैं बताता हूं, आ जाओ सभी आ जाओ। देखो बहुत सिंपल है। सिक्सटी फोर को भाई साहब बाबू हम ऐसा लिख सकता हूं, लिख सकता हूं, नहीं आता तो PVR study ऐप में जीरो लेवल देखो, सब समझाएंगे। यहाँ पे करेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। तो चौसठ को हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं? दो का पावर छह, और इसके खोपड़ी पे पांच बटा छह लगा था, कोई बात नहीं है। फाइनल में ये हो जाएगा टू का पावर सिक्स इंटू ये फाइव अपान सिक्स, घातांक के नियम से छह से छह कट गया, दो का घात पांच जो कि बत्तीस के बराबर होता है। निधि कुमारी, कृष्णा चंद चौधरी, वेरी गुड, बहुत अच्छे। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मेरी भी थोड़ी फोटो आ जाए, एक सेल्फी वाली, ऐसे वाली, कैसे करके खड़े होते हैं भाई। मुझसे बनता नहीं, थोड़ा सा गला मेरा दर्द करने लगता है। देखो ना इंस्टाग्राम पे लोग कोई जीभ निकाल के, कोई मुंह बना के, मुझे सेल्फी खिंचानी नहीं आती आज तक। सीखेंगे, अभी मिलेगी वो वाली तो उसके साथ। चलो हो गया, लिख लो।
अगला नेक्स्ट क्वेश्चन इसी टाइप में और भी देख लीजिए। ट्वेंटी सेवन का पावर सेवन अपान थ्री, सात नंबर डाल दो, कुछ भी डाल दो, इंटू एट्टी वन का पावर नाइन अपान फोर। इन सभी टाइप से एक टाइप का एक क्वेश्चन परीक्षा में जरूर आएगा, चाहे कहीं लिख के रख लो। भरे चौराहे सौ जूता मारना है अगर एक क्वेश्चन आए तो बताना। घातांक से एक क्वेश्चन पक्का आएगा SUPER TET में, हंड्रेड परसेंट में से ninety nine point nine percent. Photo खींच लिया, ठीक है, व्हाट्सएप पे भेज देना भाई जो फोटो खींचा है हमारी। इसका आंसर बहुत बड़ा आएगा लेकिन यार बहुत बड़ा आएगा। कितने लोग कर लेंगे? इसका ऑप्शन बड़ा अजीब टाइप का है, थोड़ा आसान टाइप का है। तीन का घात पांच, इसमें से क्या आएगा बोलो, मैं बताता हूं। चलो देखो बहुत आसान है। ट्वेंटी सेवन को हम लिख सकते हैं भैया थ्री का पावर थ्री, इसे ऐसा लिख सकता हूं, ये seven upon three. Eighty one को भी मैं लिख सकता हूं थ्री का पावर फोर। देखो थ्री से थ्री कट जाएगा, फोर से फोर कट जाएगा घातांक के रूल से, गुणा करने पे घातें जुड़ जाती हैं। क्या हो, आया समझ में? हाँ लिख लीजिए फिर। अब अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, बिना रुके बिना झुके ताबड़तोड़ फटाफट करते जाओ, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन कम समय में होना चाहिए, क्लास की एक अलग पहचान बननी चाहिए। अब कुछ भी यहाँ पे डालिए नंबर क्वेश्चन, ये कोड नंबर है, इससे क्वेश्चन नंबर से कोई लेना देना नहीं है, ये कोड नंबर है। One forty four three upon two into one seven two eight into one upon three, इसका मान क्या आएगा? क्या आएगा इसमें से ऑप्शन बताओ। देखिए कोशिश आपको करनी चाहिए, आए या ना आए।
मंजिल मिले या ना मिले वो अलग बात है, लेकिन आप कोशिश ना करो भैया, ये गलत बात है, तो गलत बात ना करो। हाँ, दिल गलती कर बैठा, कर बैठा दिल गलती, वो तो ऐसे भी कर बैठेगा, काम कर लो तो और अच्छा रहेगा। 144 को हम लिख सकते हैं 12 का स्क्वायर। बोलो इसमें किसी को कोई आपत्ति नहीं। ये खोपड़ी पे घात लगी थी, इसको हम गुणा में ऐसे लिख लेते हैं, घातांक के नियम से आपको पता है। ये 12 का क्यूब है, इसको हम वन अपान थ्री लिख सकता हूँ, लेकिन ऐसे नहीं लिख सकता हूँ, इसको ऐसे लिखो वन अपान थ्री, टू से टू कट गया, थ्री से थ्री कट गया, ये क्यूब इंटू ये 12 का इस वन, ये तीन और एक घात जुड़ जाएगी चार घात। मजा आ रहा है कि नहीं? एक बार बोल दीजिए, काहे को शर्मा रहे हैं, कुछ तो बोला करिए ना आप लोग, कभी कभी तो बोला करिए, ऐसे मत उठा करिए भाई, मजा नहीं आती है। हाँ बीच बीच में बोले जाया करिए एक बार, हाँ आ रहा है, नहीं आ रहा है, आ रहा है, कुछ तो बोला करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, दशमलव में एक क्वेश्चन और करवा देता हूँ, चलो। अ, दशमलव में एक क्वेश्चन और, इसको आप लोग खुद से ट्राई करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन भाई लिखो लिखो लिखो, 81, अ, इसको 12 नंबर लिख लो, ये कोड है। चल भैया रेडी, इसका आंसर कितना आएगा एक बार ट्राई करके बता दो मुझे। जिसको ज्यादा मजा लेना है ना भाई, अक्षरा सिंह का जाके देखो यूट्यूब पे, हाँ बहुत मजा आता है। हमारे दोस्त लोग हैं ना यहाँ पे, बजाते रहते हैं, लेकिन मैं नहीं बजाता कभी, क्योंकि मैं देखूं कि दिखाऊं क्या करूं। खेसारी को जाके देख लो, हम्म, पवन सिंह को जाके देख लो, और भी बहुत से भोजपुरी एक्टर हैं जो अपना सब कुछ दिखाते हैं, जाके उसको देखो, मजा खूब आती है। मैं देखता हूँ यूट्यूब पे लोग लगे रहते हैं, फेसबुक पे लगे रहते हैं, इंस्टाग्राम पे लगे रहते हैं, लेकिन बर्बाद हो जाते हैं लास्ट में, कुछ मिलता नहीं है। स्क्रीन आपको क्लियर दिख रही है? सब कुछ मस्त चल रहा है एकदम बिंदास? ठीक है, चलिए फिर कुछ नया करते हैं। साथियों आपको पता है कि तीसरी क्लास है ये, हम्म, ये थर्ड नंबर क्लास है। तो पहले क्लास में तो हमने सिर्फ और सिर्फ सिलेबस डिस्कशन किया था, सारे जितने भी सिलेबस में पॉइंट टॉपिक थे सब डिस्कशन कर दिया था। दूसरी क्लास में हमने आपको कैसे पढ़ना है ये स्ट्रेटजी बनाना बताया था, मतलब क्या बोलते हैं सारा सिस्टम ना, जैसे कहते हैं भाई अगर लड़ाई करनी है और युद्ध लंबा चलना है तो हमारे पास एक गुप्त और बेहतरीन तरीका होना चाहिए लड़ाई करने का, और मजबूत हथियार चाहिए। तो हथियार तो मैं पहले ही ले आया हूँ, आपको बताया हूँ एप्पल मैकबुक आपके लिए, है ना। तो मजबूत है, यानी फुल एच डी एक हज़ार अस्सी पिक्सल पे आप देख सकते हैं, चाहे आप डेस्कटॉप में देखें, मोबाइल में देखें, टीवी में देखें, कहीं भी देखो, एकदम बिंदास क्वालिटी। तो ये तो हो गया। दूसरी बात, क्या क्या पढ़ना है, किस चैप्टर से कितने नंबर के प्रश्न आएंगे, ये सब हो चुका है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो था घातांक, वो हम डिस्कशन कर चुके हैं। उसमें जितने भी संभव मतलब प्रश्न थे संभावित, एक बार आपको ट्रेलर दिखा चुके हैं। हम्म तो आज एक प्रकार से मान लीजिए आपका नंबर सिस्टम का ये कंप्लीट चलने वाला है, ठीक है। नंबर सिस्टम इसे एक प्रकार से आप मान सकते हो पहली क्लास, रेगुलर वाली पहली क्लास मान सकते हो, ठीक है। साथ ही मेरे, मैंने आपको बताया था कि सुपर टेट के लिए आपको चार सेक्शन में मैथ पढ़ना है, section A, section B, section C, section D, ये बताया था। वो मुख्य सेक्शन थे, जैसे कहते हैं जनरेशन होती है, हमारे पिताजी हैं, उनके भाई हैं, जो हमारे, हम लोग कुछ लोग बड़े पापा बोलते हैं, कुछ लोग दादा बोलते हैं, जो भी उनके छोटे भाई होंगे तो अंकल बोलते हैं। तो वो एक जनरेशन ऊपर वाली थी, उसके नीचे एक जनरेशन है, जैसे हम लोग हैं, हमारे भाई हैं, हमारे छोटे भाई बड़े भाई, तो वैसे वो एक मेन जनरेशन जो उस दिन दिखाया था, आज ये छोटे वाली है। इसमें क्या होगा, इसमें हम आपको दिखाएंगे कि आप नंबर सिस्टम में क्या क्या पढ़ेंगे। हाँ, नंबर सिस्टम में क्या क्या पढ़ेंगे, इसको भी हमने चार खंड में डिवाइड कर दिया अलग अलग। इससे क्या होगा, स्क्रीन पे आपको दिख रहा है ना, इससे ये होगा कि आपको क्या पढ़ना है, क्या इसमें मैंने पढ़ा दिया और क्या छूटा अभी, ये आपका क्लियर रहेगा कि भाई कौन सा पॉइंट, कौन सा टॉपिक आप पढ़ा दिए थे, कौन सा अभी बचा था, है ना। ये चीजें हो गई थी। तो ठीक है, सभी जुड़ जाएं तो फिर आगे हम यात्रा शुरू करते हैं। क्यों, आ गए हो सभी? ठीक है। उसके बाद फिर क्या होगा, फिर हम क्वेश्चन करवाएंगे। तो क्या कह रहे हो आप लोग, सभी आ गए, शुरू करें कि कुछ अभी वेट करना पड़ेगा? ठीक है, तो चलो भाई शुरू कर देते हैं। देख लीजिए ध्यान से एक बार, एक मिनट के लिए। याद रखिए, पॉजिटिव सोचिए हमेशा और बेहतरीन सोचिए, और सोचिए ही नहीं, कुछ करिए भी, क्योंकि अक्सर वही लोग असफल होते हैं, या तो वो कुछ सोचते नहीं हैं, या तो वो सोचते बहुत ज़्यादा, करते कुछ नहीं है। तो आपको सोचना भी है, लेकिन उस सोच को हकीकत में बदलने के लिए मेहनत भी करना है। समझ रहे हो? अगर चांद तारे का सपना देख रहे हो तो मेहनत भी करो। रात में शाम को लेट के चंदा देखोगे तो फिर बोतिन भी ना मिलेगी। समझ रहे हो? चलो हाँ तो नंबर सिस्टम में सबसे पहला जो टाइप होगा उसमें सांकेतिक प्रतिरूपों पर आधारित, यानी अभी मैं एग्जांपल के साथ आपको दिखाऊंगा, ये पहले टाइप के क्वेश्चन होंगे। दूसरे टाइप के क्वेश्चन होंगे इकाई का अंक ज्ञात करना। इकाई के अंक में भी तीन टाइप होंगे, गुणनखंड पर आधारित प्रश्न, घातों पर आधारित प्रश्न, फैक्टोरियल टर्म्स, फैक्टोरियल वाला जानते हो कि नहीं, आ, जो ये भी गुणनफल पर आधारित एक प्रकार से होता है कुछ, ठीक है। अभी एग्जांपल दिखाऊंगा, सब क्लियर हो जाएगा। इसमें क्या था, पहला और दूसरा टाइप था, आपने इकाई का अंक और सांकेतिक प्रतिरूप मेन मेन दो हेडिंग देखा। तीसरे में जो है योग पर आधारित प्रश्न होगा। अब योग में भी तीन टाइप होंगे, ठीक है भाई। सभी अपना नाम लिख लिख के कमेंट करो फटाफट, ऐसे मजा नहीं आ रही। योग पर आधारित में तीन तरह होंगे, प्राकृतिक संख्याओं पर आधारित प्रश्न यानी question based on natural number, वर्गों के योग पर आधारित प्रश्न, आपने देखा होगा एसएससी वगैरह में भी पूछे जाते हैं, पिछले सुपर टेट में पूछे गए थे। एक से लेकर के पंद्रह तक की प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योगफल फलाना दिया है तो फलाना ज्ञात कीजिए, ऐसे है ना। वर्गों के बाद घनों पर आधारित प्रश्न आएंगे। उसके बाद चौथा टाइप आएगा मुख्य में आपका सही गलत प्रश्नों की संख्या ज्ञात करना। जानवरों पर आधारित प्रश्न आएंगे, दो पैर वाले या चार पैर वाले जानवरों पर आधारित प्रश्न। हाथ मिलाने वाले प्रश्न होंगे छठवां टाइप में। सातवां में हम लोग पढ़ेंगे संख्याओं के अंत में शून्य की संख्या निकालना। आठवां में पढ़ेंगे संख्याओं को लिखने में अंकों की संख्या पर आधारित, यानी कहते नहीं कि ऐसे क्वेश्चन दिया रहेगा बड़ा बड़ा सा, जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल अड़तालीस बयालीस छियालीस, इसको लिखने में कितने अंकों की आवश्यकता होगी वगैरह वगैरह। अभी क्वेश्चन देखोगे सब क्लियर होगा। शिवम कुमार, कुछ बातें समझ में आ रही भैया? अजीत, आपको भी कुछ समझ में आ रही मेरी बात? ठीक है, अच्छा है। फिर सेक्शन बी में क्या क्या पढ़ेंगे, एक बात अपने दिमाग में ध्यान रखिए कि हम आपको बता रहे हैं कि नंबर सिस्टम जो चैप्टर शुरू कर रहे हैं उसमें कैसे पढ़ना है, क्या क्या पॉइंट टॉपिक किसके बाद में पढ़ेंगे, ये आपको पता रहेगा। आप नोट्स बनाओगे आपके लिए आसान होगा, ठीक है, नोट्स बनाओगे आपके लिए आसान होगा। आप कह सकते हो कि हाँ सर ये पॉइंट आपने छोड़ दिया। तो जितने टाइप के संभावित प्रश्न हैं वो सारा स्ट्रक्चर आपके सामने होना चाहिए, ठीक है। ऐसे हवा में पढ़ाएंगे तो कुछ मजा नहीं आएगी। सेक्शन बी में भाग लंबी विधि पर आधारित प्रश्न, ठीक है, इनमें भी तीन प्रकार होंगे। पहला सूत्र पर आधारित प्रश्न, दूसरा जब प्रश्न में दो बार भाग देने की शर्त दी गई हो, तीसरा सी नंबर जब योगफल और आधा अंतर पर आधारित प्रश्न दिए गए हों। जैसे कहा जाता है ना कि दो संख्याओं का योगफल तीन सौ बयासी है, यदि इनका अंतर एक सौ इक्कीस है तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। छोटा सा सवाल है एकदम।
सभी मेरी बात समझ पा रहे हो भैया? तो एक बार यस यस बोलते जाओ। हम्म, समझ पा रहे हो ना? उसके बाद सेक्शन बी का सेकेंड पार्ट में पढ़ेंगे विभाज्यता की शर्त पर आधारित प्रश्न। विभाज्यता की शर्त पर आधारित प्रश्न, जैसे अगर क्वेश्चन ऐसे दे दिया जाए, मान लो कि दी गई संख्या, मान लो ये 11 से विभाजित है, 11 से फुली डिविजिबल है, तो बी का मान ज्ञात कीजिए। ऐसे बी का मान होगा पांच चार दो एक जीरो ऐसे। यदि दी गई है फलानी संख्या 11 से कंप्लीटली डिविजिबल है, then find the value of B. ऐसे प्रश्न होंगे, इससे और भी अच्छे होंगे, सुंदर सुंदर होंगे। अगला है घातांकीय भाग पर आधारित प्रश्न, और इस घातांकीय भाग में दो प्रकार और तीन प्रकार होंगे। पहला सूत्र पर आधारित, योगफल पर आधारित, शेषफल प्रमेय यानी बेस्ड ऑन रिमाइंडर थ्योरम, ठीक है। और चौथा टाइप होगा इसमें भाग के गुणनखंड विधि पर आधारित। मधुरेश समझ में आ रहा है? Suman Singh, it's mister S N Y, भैया शुद्ध शुद्ध नाम रखो तो थोड़ा पढ़ भी पाए हम। सेक्शन सी में सिर्फ तीन ही टॉपिक है। गुणनखंड, इसमें होगा गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करना, गुणनखंडों का योगफल निकालना और अभाज्य गुणनखंडों की संख्या निकालना। जैसे अगर एक छोटा सा क्वेश्चन दे दूं कि 128 के कुल कितने अभाज्य गुणनखंड हैं, बहुत छोटा सा है, बताओ। साथ ही मेरे सेक्शन डी में क्या क्या पढ़ोगे देख लो ध्यान से। सेक्शन डी में पढ़ना है आपका अभिविध वाले प्रश्न होंगे, अंकों से संख्या बनाना और संख्याओं पर सामान्य प्रश्न। बस ये इतने कुल टोटल नंबर सिस्टम में आप टाइप पढ़ोगे। इसमें से ध्यान रहे कि एक से दो नंबर भैया पक्का, एक से दो नंबर जितना टाइप बताया इसमें हंड्रेड परसेंट आएगा, पक्का आएगा, एक से दो नंबर। आप कहोगे यार गुरुजी एक दो नंबर के लिए इतना बड़ा पचरा करना पड़ेगा, जीरो पॉइंट जीरो वन नंबर से भी लोग गड़बड़ हो जाते हैं। तो ये कंपटीशन है, नौकरी ना मिलेगी छोकरी छोकरा नहीं मिलेगा, तो नौकरी मिलने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी। हम्म, अभी कमेंट देखोगे हमारे पर्सनल व्हाट्सएप पे देखो, लोग ऐसा ऐसा दर्द बताए रहते हैं अपनी प्रेम कहानी की, अपनी पुरानी जीवनी की, तो वो सब कहीं ना कहीं कनेक्ट होती है इससे, इसलिए मैं बोलता हूँ। तो कुछ लोग जो नए होते हैं उनको लगता है ये क्या बोल रहे हैं। अंशु, आ, मनोज कुमार, आकांक्षा सरोज, हाँ हाँ, चक्रवृद्धि ब्याज वाज वो सब अलग चैप्टर है, उसको भी पढ़ाएंगे, लेकिन पहले स्टेप बाय स्टेप ना। तो ये हो गई चीजें। अब हम शुरू कर देते हैं आपका टॉपिक और चैप्टर, ठीक है। पहला क्या था? आ, सबसे पहला क्या था उस पर चलिए।
रुकिए मैं अभी स्टार्ट करता हूं। सभी रेडी हो तो एक बार सभी फटाफट यफ लिख के कमेंट करें और सेशन को लाइक करें, उसके बाद फिर हम शुरू कर देते हैं। बहुत जल्दी करें, जितने भी साथी हमारे जुड़े हैं एक बार सभी यफ लिख के कमेंट करें, थम्स अप करें, हम जान जाएं कि हाँ आप जुड़ गए हो और आ गए हो। आज हम शुरुआत कर देते हैं, बाकी बहुत सारी चीजें पढ़ाएंगे अगली क्लास में जब आपको रेगुलर पढ़ाएंगे तब, ठीक है। मतलब रेगुलर तो चल ही रहा है, लेकिन पहले चीजों को समझाना भी जरूरी है। चलो तो मैं शुरुआत कर देता हूं। पहला क्या था? सांकेतिक प्रतिरूपों पर आधारित। अब ये सांकेतिक प्रतिरूप वाले क्वेश्चन कैसे होंगे जरा गौर फरमाइएगा, दिल थाम के देखिएगा, देखिएगा मगर प्यार से, और वो भी केवल क्वेश्चन देखिएगा, मुझको नहीं। हम्म मार्कर में से आई वाई है शायद, डाला होगा उन्होंने। लिखिए सेक्शन ए स्टार्ट हो रहा है। आ, सेक्शन ए जिसका नाम है सांकेतिक प्रतिरूपों का प्रयोग। फटाफट लिखो भाई, लिखो, यहाँ पे कुछ कॉमेडी नहीं हो रही। सांकेतिक प्रतिरूपों का प्रयोग, ओके। अब इस पे क्या क्या पढ़ना है, क्वेश्चन हम आपको दे रहे हैं। यूज ऑफ कोडेड पैटर्न, एक प्रकार रीजनिंग से संबंधित है थोड़ा सा। कोटेड कोडेड पैटर्न, देखिए अब जो लोग रीजनिंग जानते हैं बेसिक में थोड़ा बहुत, उनको बातें क्लियर होंगी। हम्म ठीक है, समझो, कमेंट के चक्कर में ना पढ़ो, पढ़ो समझो। क्वेश्चन मैं दे रहा हूं उसको देख करके सेम टू सेम बताना है आंसर। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, ज्यादा नहीं, मैं केवल शुरू करूंगा बस, ज्यादा क्वेश्चन नहीं करवाऊंगा, टेंशन मत लो। यदि ए इंटू बी का कोड क्या है, ए का स्क्वायर और प्लस बी का स्क्वायर माइनस ए बी, ठीक है। ये क्या है, इसका कोड है ए इंटू बी का, या फिर आप यहाँ पे स्टार भी बना सकते हो, ज्यादा अच्छा रहेगा, स्टार बना लो, ठीक है। ए स्टार बी का कोड ये है, तो तो नाइन स्टार टेन का कोड होगा। अब बताओ भैया, अगर इसका कोड ये है तो नाइन और टेन का कोड क्या होगा? एनीवन, कोई ट्राई करेगा?
राकेश कुमार, बिल्कुल मैं कोशिश करूंगा। आंचल पटेल, सभी साथी हमारे सेशन को लाइक जरूर करिए। देखिए हमारी कोशिश होती है कि हम निरंतर आप ही के लिए वर्क करते हैं, दिन रात। हमारा कोई फिक्स टाइम नहीं होता इसमें, हर समय हम आपके लिए लगे रहते हैं, हर समय। समझ लीजिए हमारे साथी लोग का टाइम फिक्स होता है, किसी को पाँच घंटा करना है, चार घंटा करना है, छः घंटा करना है, आठ घंटा करना है, लेकिन हमारा चौबीस घंटा करना है। ना तो मेरी बीवी बच्चे हैं और ना ही मेरे ऊपर कोई डिपेंड है, समझ रहे हो? आप ही लोग के लिए हम बने हैं बस। चलिए देखिए बहुत ही सिंपल है। अगर इसमें मैं ऑप्शन दे दूं तो 81, 71, 91 और 101, कोई ऑप्शन बताएगा इसमें से? एनीवन? मनोज, वेरी गुड, बहुत अच्छे। प्रियांशी सिंह, वेरी गुड, ठीक है, करेक्ट आंसर होगा 91, वेरी गुड। कैसे? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे बच्चे। देखो भाई ये इसका कोड दिया है ना, तो हम मान लेंगे कि नाइन की जगह पे, सॉरी, ए की जगह पे नाइन एंड बी की जगह पे टेन, लाके मान रख दो। नकल करना तो बंदर को भी आता है, आप बंदर से कम थोड़ी हो, अब बंदर के मम्मी पापा बन गए हो। चलो देखो ध्यान से, आ, बुरा नहीं मानना, समझना बस। नाइन इंटू टेन, ये मैंने क्या किया यहाँ पर इंटू लगाना आसान था, बाकी स्टार बना लो, ठीक है। तो ए की जगह पे नाइन, बी की जगह पर टेन, तो नाइन इंटू टेन, फाइनल में एट्टी वन हंड्रेड माइनस नब्बे, वन एट्टी वन माइनस का नब्बे equal ninety one, this is the correct answer. मजा आई कि नहीं? अभी नहीं मजा आएगी, अभी आएगी, अभी तो शुरुआत है, अभी तो पार्टी शुरू हुई है। हाँ चलो फटाफट लिखो, ईमानदारी से बताओ, कर लोगे ना आप पक्का? सभी एक बार दिल पे हाथ रख के बोलो, झूठ नहीं बोलना, आपको आपके उसकी कसम है। उसकी मतलब जान रहे हो किसकी? बहुत समझदार हो गुरु, सब समझ रहे हो, बोलो चाहे ना। चलो तो इसमें मैं एक थोड़ी सी चेंजिंग कर रहा हूं, अब बताना, अब बताना, फिर जब समझ ही गए हो तो मैं इसी पर थोड़ा और भंजा देता हूं कुछ क्वेश्चन। देखो तो भाई साहब सेवन और इस कोड का चिन्ह लगा के फाइव का मान बताओ। चलो क्या होगा इसमें, जो ऑप्शन है ना चाचा, वो एक ठी और बढ़ जा रहा है, मतलब नॉन ऑफ दीज भी। अब बताओ कितना आएगा, ईमानदारी से बताना, झूठ नहीं बोलना, झूठ बोले कौवा काटे।
हम्म, समझ रहे हो ना? तो झूठ नहीं बोलना भाई, झूठ बोलना चाहिए, मैं तो कहता हूं बोलना चाहिए, लेकिन ऐसा झूठ नहीं कि आपके झूठ से किसी की भावनाओं की डेथ हो जाए, किसी की उम्मीदें खत्म हो जाएं, समझ रहे हो ना? मतलब चीट करना जिसे बोलते हैं, ऐसा झूठ बोलना गुनाह नहीं है जिसमें कुछ बड़ा और अच्छा हो सके। जितेंद्र जी बिल्कुल समझाऊंगा भैया, इसीलिए तो दूसरा दिया हूं बाबू, सेम टू सेम। हाँ, जो लोग डी बता रहे हैं वो लोग आंसर बताएं करेक्ट कि कितना आया उनका, और एक बार मुझे जरूर बताना आवाज बढ़िया है, बताओ भाई आवाज अच्छा है?
तो दूसरा दिया हूँ बाबू सेम टू सेम।
हम्म,
हाँ, जो लोग डी बता रहे हैं वो लोग आंसर बताएं।
एक ही स्पीकर बोल रहा है का इसका? एक बार कहाँ चला गया नानी ननी रे। ठीक है, बहुत अच्छे Shivam, Rakesh Kumar, very good, very good बाबू, वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छे, कितने अच्छे हो आप लोग। ठीक है, मैं बताता हूँ। देखो भैया, ए की जगह पे सात है और बी की जगह पे पांच है, तो रख दो बाबू ला के फटाफट ए इंटू, इसको हम स्टार को इंटू मान लेते हैं, वो गुणा का ही चिन्ह है, ठीक है। तो ए का स्क्वायर मतलब सेवन स्क्वायर, बी का स्क्वायर मतलब five square, minus seven into five, हल कर लो, forty nine plus twenty five minus thirty five. देखिए कहीं कहीं गुणा भाग में थोड़ा मिस्टेक कभी कभी हो जाता है, तो उसे ध्यान रखना और मुझे सूचित करना, ठीक है। कोशिश तो हमारी हंड्रेड परसेंट सही करने की है, लेकिन इंसान ही है, भगवान थोड़ी है। चलो यहाँ पर एक चीज़ और समझना है, पहले प्लस प्लस जुड़ता है, माइनस घटता है, नहीं तो अगर आप इसको घटा दोगे तो हो सकता है इस सिचुएशन में सही हो जाए, लेकिन हर जगह सही नहीं होता है, ये बात ध्यान रखना। तो ये जुड़ जाएगा नौ पाँच चौदह, हासिल आया एक, चार दो छः एक सात। भाई सीधी सी बात वैसे भी है, ये पचास है मान लो, ये चौबीस है, तो पचास चौबीस कितना हो जाता है, चौहत्तर माइनस थर्टी फाइव। देखो भैया सीधा सीधा सा बात है, कितना आएगा? अगर हम पचहत्तर से पैंतीस घटाते तो कितना आता, चालीस ना, लेकिन हम चौहत्तर से पैंतीस घटा रहे हैं तो चालीस से कम हो जाएगा, उनतालीस हो जाएगा। ये हो गया करेक्ट आंसर। सौरभ जी बिल्कुल चलेगा, लेकिन अभी जो है थोड़ा सा पेंडिंग है, क्योंकि हमारा फर्स्ट टारगेट super TET है। अब डीएलएड का मैं पूरा पढ़ा दिया हूँ, PVR study ऐप में जाकर के आप इनरोल कर सकते हैं। यूट्यूब पर प्लेलिस्ट है, उसमें भी सारे कोर्सेज पड़े हैं, जो कुछ कम होगा वो जल्दी अपडेट हो जाएगा। अपना सांग राजस्थान से देख रहे हैं जी, बहुत बहुत वेलकम है। हमारे साथी पूरे ऑल इंडिया से देखते हैं, अच्छी बात है, पूरा देश ही अपना घर है। ये भारत एक देश नहीं एक घर है, हम लोग एक परिवार के लोग हैं, है ना। तो ये मत कहा करो कि हम कहीं अलग से हैं, सब लोग एक हैं।
तो इसी पर आधारित और क्वेश्चन दें या बदलें, बोलो क्या कह रहे हो? थर्टी नाइन आया था, उनचास कहाँ आया था? मैं उनचास लिखा था क्या? थर्टी नाइन आया था, थर्टी नाइन अगर मैं उनचास लिखा था तो गलत था, सॉरी, थर्टी नाइन आएगा, ठीक है। क्या कह रहे हो, इसी पर आधारित और क्वेश्चन दें कि और नया बदलें? चलो एक, एक और कर लो, एक और कर लो, एक और कर लो, फिर बदलते हैं, ठीक है। चलो भाई एक और कर लो। नाइन इंटू फाइव कितना आएगा? सही तो लिखा था, ये कहाँ का बेवकूफ आ जाते एक से एक। ये सुपर टेट के लिए स्पेशली मैच चल रही है, बातचीत नहीं। चलो तो इसको आप लोग करके मुझे कमेंट करके बताना, नाइन फाइव रख के, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा चेंज करूंगा टाइप, थोड़ा सा टाइप चेंज करूंगा, मजा नहीं आ रही। चलो नहीं नहीं, मजा आनी चाहिए ना आपको। नाइन और फाइव रख के करके मुझे बताओ आंसर। सेकेंड टाइप के लिए रेडी हो जाओ। देखिए क्लास भले छोटी हो लेकिन बड़ी मजेदार होगी, कम समय में बहुत कुछ मिलेगा पक्का। लिखो, यदि ए इंटू बी, यहाँ पे क्वेश्चन ना लिखो, टाइप लिखो, equal A plus B plus A upon B हो तो फिफ्टीन थ्री और eight two, okay, fifteen into three plus eight into two का मान होगा, ये इसका मान क्या करना है बताना है, ठीक है, ओके। ऑप्शन अगर मैं दे दूं तो आप लोग ले लो भाई फटाफट, thirty five, thirty nine, thirty seven, forty one. चलो जल्दी करो। देखो भैया शुरुआत है बाबू, ठीक है, हार्ड क्वेश्चन वाले अगर इकट्ठे लाद देंगे ना बैठ जाओगे लेके, फिर उठ नहीं पाओगे, इसलिए थोड़ा थोड़ा सीखो पहले, आदत पड़नी चाहिए। चलें आगे बढ़े, जल्दी से ट्राई कर लो एक बार भाई फटाफट, मैं इसका जवाब बताता हूं, ठीक है। Very good, very good, thirty seven correct answer, thirty seven correct answer, ठीक है प्राची करेक्ट, थर्टी सेवन सी। आइए देखिए कैसे।
देखो ए इंटू बी इसका कोड ये दिया है, तो जैसे जैसे गतिविधि इसके साथ हुई है ऐसे ऐसे इधर साइड में भी करना है। तो भैया आ जाओ ए की जगह पर, पहले देखो एक चीज यहाँ पे, यहां पर ये दो पार्ट में है, 15 into three and eight into two, तो इसको हम दोनों अलग अलग करेंगे और फिर ला करके जोड़ देंगे, टोटल कर लेंगे, ध्यान रखना। चलो तो पहले हम फर्स्ट वाला करते हैं, 15 इंटू थ्री, लिखो यहाँ पे ए की जगह पर 15, बी की जगह पर 3, तो भैया ये हो जाएगा 15 प्लस थ्री और प्लस फिफ्टीन अपान थ्री, इसको काट दो बाबू तो 5 आएगा। ये 15 प्लस थ्री प्लस ये 5, फाइनल में 23 आएगा। किसी को कोई डाउट तो बताओ, नहीं? फाइनल यानी हमारा ये हाफ पार्ट आ गया, इसको भी इसी तरह निकाल लेंगे, नीचे लिख लो इसी प्रकार एट इंटू टू इक्वल, देखो यहाँ पे कोड दिया है ना, ए प्लस बी यानी एट प्लस टू और प्लस ए अपान बी यानी एट अपान टू, इनको भी सॉल्व कर लोगे तो आठ दो दस चार चौदह, पक्का। अब क्या करेंगे, ये दोनों का सम कर लीजिए, ये दोनों का कितना आएगा जोड़ लीजिए। क्यों जोड़ लेंगे, क्योंकि यहाँ पे देखो ये दोनों जोड़ा गया था ना आपस में, हमने क्या किया, इसका मान निकाला, इसका मान निकाला, दोनों का अलग अलग निकाला, यहाँ पे जोड़ा गया था, जोड़ लोगे तो थर्टी सेवन आ जाएगा, बस हो गया फाइनल डन। साथ ही मेरे प्रत्येक दिन ये क्लास रात को आठ से नौ बजे होती है। आज मैंने दस बजे किया है क्योंकि आज एयरटेल ब्रॉडबैंड मेरी गर्लफ्रेंड से ज़्यादा बड़ा चीटर निकला, समझ रहे हो, इतना चीटर निकला कि मैं क्या कहूँ। जब हाई स्कूल की क्लास थी उसी समय इनका सिस्टम डोलने लगा। मैंने कंप्लेन किया तो इनकी कोई सुनवाई नहीं हुई। फिर मैंने एयरटेल के जितने भी ट्विटर हैंडल थे सबको टैग करते हुए बड़ा मस्त ट्वीट लिखा। उसके बाद फिर इनके अधिकारी लोग जागे, फिर यहाँ बगल में पड़ोसन थे मतलब जो उनको भेजे, वो आए तो आकर के कुछ किए रात के साढ़े नौ बजे, दस बजे पहले, जबकि इनका रूल होता आठ बजे के बाद कुछ नहीं करते हैं। लेकिन मैं कंप्लेन दोबारा में किया था, ये कोई नहीं सुना। होता है सिस्टम, करना पड़ता है। चलो तब जाके ये चल रहा है, नहीं तो ये भी नहीं चलता। इसीलिए आठ बजे आज ये क्लास नहीं चली थी। तो सिर्फ क्लास ही चलाना बड़ी बात नहीं है, बहुत कुछ झेलना पड़ता है यहाँ पे। शालिनी उपाध्याय समझ में आया, मोहित आपको भी समझ में आया, राकेश कुमार सबको आया। तो इसी पर आधारित मैं एक और क्वेश्चन आपके लिए दे रहा हूं, मतलब आपके लिए, आप इसे करके बताओगे। चलो भैया, पंद्रह गुणे तीन जहां था वहां लिख लो आप, सिर्फ और सिर्फ छः गुणे पाँच और आठ गुणे दो, इसकी जगह पे आप सात गुणे दो कर लो, तो इसका मान कितना आएगा मुझे एक बार बता दो जल्दी से। पहला ऑप्शन है उनतीस आएगा, बयालीस आएगा, फिफ्टी नाइन आएगा या नन ऑफ दी जाएगा। इनमें से कुछ भी अगर नहीं आया तो डी वाला लोग बोलेंगे, तो आप अपना ऑप्शन तो बताना लेकिन साथ में उत्तर बताना क्या है आपका, जल्दी करिए। हाँ कोशिश करिए, ठीक है। Mohit, Jitendra Kumar, very good, Anshu, Saurabh, ठीक है, बस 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 रेडी, ठीक है ठीक है। चलिए, जैसे उसको किया था वैसे इसमें भी मान रखना है। ये भी दो पार्ट में है, दोनों पार्ट अलग अलग कर लेंगे। तो पहले सिक्स इंटू फाइव वाला करते हैं, इक्वल ए प्लस बी है यानी सिक्स प्लस फाइव प्लस, भाई ये तो फंस जाएगा मुझे लग रहा है यार। हम्म क्वेश्चन इन्होंने जो टाइप किया है ना अजीब टाइप का, दशमलव में आएगा, इसमें से कोई ऑप्शन सही नहीं होगा। ये डेसिमल में आएगा, थोड़ा बड़ा लंबा हो जाएगा। अभी मैं आपको सिंपल सिंपल क्वेश्चन कराऊं तो अच्छा रहेगा ना, सिंपल सिंपल क्वेश्चन कराऊं तो अच्छा रहेगा, नहीं तो ये लंबा हो जाएगा, अभी खींच जाएगा लंबा। क्यों लंबा खींच जाएगा ना अभी, तो अभी मैं इसको छोटा कर देता हूं, नहीं तो अभी ये बताऊंगा ये टाइप, लेकिन अभी नहीं, अभी स्टार्टिंग है। तो इसमें आप एक काम करो, यहाँ पे आप दो कर लो, यहाँ पे आप बारह कर लो। ऐसे क्वेश्चन जो आसानी से हल किए जा सकें, ठीक है, क्योंकि अभी शुरुआत है। चलो ठीक है, आइए अब हल करते हैं। देखिए सिक्स इंटू टू, ये इतना पार्ट इक्वल सिक्स, यहाँ पे देखो प्लस, देखिए यहाँ पे थोड़ा समझिए, ए इंटू बी का जो कोड है वो दिया इतना, A plus B plus A upon B ये दिया है, ठीक है। तो जैसे ये लिखा वैसे सेम टू सेम हम जहां पर ए है वहां पर छह रखेंगे, जहां पर बी है वहां पर दो रखेंगे, ठीक है, ये ध्यान रहे। तो बी की जगह पे दो, ए की जगह पर छह, बी की जगह पर दो, ये कट जाएगा, तीन आएगा, छह दो आठ तीन ग्यारह, ये आ गया, ठीक है। इसी तरह से साथी मेरे आप ये पार्ट भी निकालोगे, बारह इंटू टू बराबर ए प्लस बी होता है और ए अपान बी, बारह दो चौदह, चौदह छह बीस, ट्वेंटी ना, दोनों को सम कर दोगे, योग कर दोगे, ठीक है। तो ट्वेंटी एंड इलेवन एड करोगे थर्टी वन आएगा, इसमें से कोई ऑप्शन सही नहीं है तो ये थर्टी वन आ जाएगा, नॉन ऑफ दीज.
शिल्पा केसरवानी, आया कुछ समझ में? अंशु वर्मा। अच्छा कितने ऐसे साथी हैं जिन्होंने एकदम कंफर्म समझ लिया? बोलो एक बार यस। अगर आया तो यस लिखिए, नहीं आया तो नो। मैं समझ जाऊंगा कि कितने लोग को आ गया, लेकिन ईमानदारी से दिल से बताना, झूठ नहीं बोलना भाई। हम्म, बात पक्की हो रही ना? आगे बढ़े तो ठीक है। देखिए एक बात समझ लीजिए, आपका दोस्त मार्केट गया और वो सौ रुपया का एक किलो सड़ा सेब खरीद के ले आया, ठीक है, सड़ा मतलब एकदम फेंकने वाला। और आप भी मार्केट गए, आपने सौ के बजाय डेढ़ सौ रुपया में केवल दो सेब लेके आए। अब बताओ कौन अच्छा काम किया, कि जो सौ रुपया में पूरा एक किलो लाया था सड़ा वाला अच्छा किया, या फिर डेढ़ सौ में केवल दो लाया वो अच्छा किया? सही सही बताना, आपने अच्छा किया या दोस्त ने? तो मैं यहां पर आपको यही बताना चाहता हूं कि आप 40 मिनट में भले आप 10 ही टाइप पढ़ो या 4 ही टाइप पढ़ो, लेकिन जितना पढ़ो वो आपके काम आए, मतलब समझ में आए। ये नहीं कि मैं मार ढकेल ढकाल के जल्दी जल्दी पूरा कर दूं और तुम्हें समझ में कुछ ना आए, तो क्या मतलब निकलेगा। कुछ लोग बोल रहे हैं हमने अच्छा किया, बड़ा गर्व महसूस हो रहा है। चलो ठीक है, अच्छी बात है कि आपने अच्छा किया। तो अब क्या है, इस टाइप का कुछ और आप लोग करो। एटीन इंटू सिक्स और plus twenty eight into one four fourteen का मान बताइए। इसका मान क्या हो सकता है? एक सौ इक्कीस, एट्टी टू, नाइन्टी फाइव या नन ऑफ दीज. चलिए जल्दी जवाब दीजिए। हरी बाइटी का चाहते हो बच्चा? हम्म, फेमस होना चाहते हो? इसको आप लोग करेंगे। आज मैंने आपको पूरा नंबर सिस्टम का रूपरेखा बता दिया, पूरा स्ट्रेटजी कैसे कैसे क्या पढ़ना है सारी सिस्टम बता दिया, और आपको मैंने स्टार्ट करवा के दिखा दिया कि कितना मजेदार और कितना आसान है ये सब, बिल्कुल खेला है एकदम गेम जैसे, है ना। तो आप लोगों को अब क्या करना है, मैथमेटिक्स से थोड़ा थोड़ा मोहब्बत प्यार शुरू कर देना है।